बच्चों, आज हम करेंगे वर्कशीट नंबर फोर्टी थ्री, जो कि आपकी 12 अक्टूबर के लिए बनाई गई है। और ये वही चैप्टर जो आपका चल रहा था, बल तथा गति का नियम, उस पूरे अध्याय की एक तरह से पुनरावृत्ति है कि हम उसको दोहरा लें कि हमने जो अब तक सीखा वो हम कितना जान पाए। ठीक है तो देखिए कि अभी तक आपने बल तथा गति के नियम के बारे में क्या जाना है। ठीक है तो क्या जाना? सबसे पहले जैसे ही बल तथा गति के नियम की बात आती है तो हमें सबसे पहली बात है बल का जानना। ओके, इसको क्लियर देख लेते हैं कि बल क्या है। तो हमने सबसे पहले पढ़ा था बच्चों कि बल जो होता है वो कोई भी प्रकार का पुश या पुल है, मतलब खींचा या धक्का। हम किसी भी वस्तु को, कोई भी वस्तु है आपकी, उसको या तो हम खींच के उसकी स्थिति में परिवर्तन कर सकते हैं या फिर हम उस पर धक्का लगाकर। तो पुश और पुल क्या है? एक प्रकार का बल है। अब बल को हमने एफ से प्रेजेंट किया था, ये हमने सीख लिया था ना। और इसको हमने एक फार्मूला भी बनाया था जो गति के दूसरे नियम से आया था कि F is equal to M into A, जहाँ से हमारा इसका मात्रक निकल के आया था। और वो मात्रक था kilogram metre per second square, या हमने उसको कहा था न्यूटन। तो न्यूटन जो है वो बल का एसआई मात्रक होता है, kilogram metre per second square. इसका मतलब है कि जब कोई, अब हम एक न्यूटन को डिस्क्राइब कर लेते हैं कि जब कोई बल एक किलोग्राम द्रव्यमान वाली किसी वस्तु में एक मीटर पर सेकंड स्क्वायर का त्वरण उत्पन्न करे तो वो क्या होगा? बल हमेशा एक न्यूटन का होगा। फार्मूले से भी समझा था हमने जब हमने पढ़ा था F is equal to M into A, तो हमने वहाँ पर एम का मान भी एक रखा था और ए का मान भी एक रखा था। और जब एक से एक की गुणा होती है तो एक ही आ जाता है, क्योंकि हम द्रव्यमान को किलोग्राम में लेते हैं, ये मैं बार बार समझा रही हूँ। और त्वरण को मीटर पर सेकंड स्क्वायर में लेते हैं, मीटर पर सेकंड स्क्वायर पर का मतलब ये वाला स्लैश प्रति, तो ये आ गया एक kilogram metre per second square, जिसको हमने क्या कहा, एक न्यूटन वन एन। फाइन। अब देखिए कि अगर हमने कोई भी पुश या पुल लगाया किसी वस्तु पर, धक्का लगाया या खींचा, तो उसकी स्थिति में परिवर्तन तभी होगा जब उस पर कोई भी असंतुलित बल कार्य कर रहा होगा। अगर संतुलित बल है तो परिणाम शून्य रहेगा। क्यों? क्योंकि जितना हमने खींचा उस वस्तु को, एक तरफ खींच रहे हैं और दूसरी तरफ से कोई व्यक्ति उसको खींच रहा है, तो दोनों तरफ से अगर बराबर बराबर बल लग रहा है, ये इसके इक्वल है, तो ये वस्तु अपनी जगह पर रहेगी। परंतु अगर ये वाला इधर से खिंचाव ज़्यादा गया, यहाँ पे खींच लिया पकड़ के, तो ये वस्तु इधर शिफ्ट हो जाएगी। तो इसका मतलब असंतुलित बल जो होता है वही वस्तु पर क्या करता है, कार्य करता है तभी वस्तु जो है वो परिवर्तित होती है उस स्थिति से, ठीक है। अब आगे देखिए, हमने इसके अंदर पढ़े थे गति के नियम, हमने बल समझ लिया। अब जब गति हुई वस्तु की अवस्था में परिवर्तन हुआ, वो यहाँ से यहाँ खसक गई, उसकी स्थिति में परिवर्तन आ गया, तब हमने उसमें गति के नियम लगा दिए और वो हमारे बने थे तीन नियम। पहला नियम ये जो था जड़त्व का नियम, कि प्रत्येक वस्तु अपनी प्रत्येक वस्तु अपनी स्थिर अवस्था या सरल रेखा में एक समान गति की अवस्था में बनी रहती है, ये उसका गुण है अंदर से। वो जड़त्व की स्थिति में रहना चाहती जब तक कि उस पर कोई बाह्य बल ना लगाया जाए, ठीक है। और ये उसकी जो स्थिति है वो किसके कारण है? जड़त्व के कारण, क्योंकि जड़त्व क्या चीज़ है? वस्तु की अवस्था परिवर्तन में विरोध का गुण, जिसके कारण हम चल पाते हैं जमीन पर, ठीक है। और ये जड़त्व डिपेंड करता है किसी भी वस्तु के द्रव्यमान पर। कोई वस्तु जितनी भारी उतनी ही वो अधिक उसमें जड़त्व होगा। इसको भी हमने क्लियर किया था। फिर हम आए थे गति के दूसरे नियम पर बच्चों। दूसरा नियम से जब हमने फार्मूला निकाला था F is equal to M into A, इसको पूरा समझा था। दूसरा नियम कहता है किसी वस्तु के संवेग में परिवर्तन की दर उस पर लगने वाले असंतुलित बल की दिशा में बल के समानुपाती होती है। और हमने इसको प्रूव भी करा था, F is equal to M into A, ठीक है। यहाँ पर हमारी टर्म आई थी P, जो कि मोमेंटम थी, संवेग, और संवेग को हमने यहाँ पर जाना था और संवेग के फार्मूले से ही हम, जो कि P is equal to M into V था, उससे हमने बल का फार्मूला ड्राइव किया था। क्लियर? उसको रीड कर लेना अच्छे से। फिर आया था हमारा गति का तीसरा नियम, जो कि क्रिया प्रतिक्रिया का नियम था कि एक दो वस्तुएं हैं, एक वस्तु ने दूसरी वस्तु पर जितना बल लगाया, दो वस्तु हैं ये, एक वस्तु ने दूसरी वस्तु पर जितना बल लगाया, दूसरी वस्तु ने भी पहली वस्तु पर उतना ही बल लगाया, परंतु किस तरफ? विपरीत दिशा में। इसे कहते हैं क्रिया प्रतिक्रिया का नियम, जिसको हमने रॉकेट कैसे उड़ता है इसके द्वारा जाना, या फिर नाविक जब पैर रखता है नाव से बाहर, कोई व्यक्ति उतरता है तो नाव पीछे की तरफ जाती है, इसके द्वारा जाना। कई उदाहरण हमारे दैनिक जीवन के थे जिनको हमने जाना था कि जब एक वस्तु दूसरी वस्तु पर बल लगाती है तो दूसरी वस्तु भी पहली वस्तु पर वापस बल लगाती है, और ये दोनों विरोधी बल मात्रा में बराबर विपरीत दिशा में होते हैं। वेरी इंपॉर्टेंट। तो ये आपने लर्न करने हैं, ऐसे कोई डिफिकल्ट नहीं है। जैसे जैसे आप पढ़ते जाएंगे उसको समझ के लिखते जाना। इसको इसी वाले नियम से हमारे थर्ड से निकल कर आया था संवेग संरक्षण का नियम, कि दो वस्तुओं का कुल संवेग टकराने की प्रक्रिया में, ये बहुत इंपॉर्टेंट थिंग है कि दो वस्तुएं जब टकरा रही हैं तब अपरिवर्तनीय या संरक्षित रहता है। मीन्स कोई भी दो वस्तु जब आपस में टकराती हैं, ये हमने बॉल के एग्जाम्पल से समझा था कि दो बॉल ने हिट किया तो इनको, इनका जो संवेग था हिट होने से पहले, वो संवेग का योग इनके टकराने के बाद वाले संयोग के योग के बराबर होगा। ठीक है, मतलब इनका संवेग जो है वो परिवर्तित नहीं हुआ, अपरिवर्तनीय रहता है या संरक्षित रहता है। इसको इस फार्मूले से थोड़ा बड़ा करके देख लो। ये देखिए, M A U A plus M B U B is equal to M A V A plus M B V B. ये टकराने से यू ए और यू बी वाला संवेग पहले का है और वी ए और वी वाला संवेग जो है वो टकराने के बाद का है। क्लियर? ये चित्र भी दिखाई है और इसको अच्छे से क्लियर करके दिखाया है। अब देखिए क्वेश्चन आंसर जो बहुत इंपॉर्टेंट है, जब चैप्टर पढ़ लेते तो हमें आंसर देने भी आने चाहिए। तो पहला क्वेश्चन है, इकाई बल एक न्यूटन को परिभाषित करिए। एक न्यूटन को आप परिभाषित करेंगे यहाँ से, ठीक है, कहाँ से करेंगे? ऊपर से। हमने यहाँ पर निकाल लिया था एक न्यूटन क्या होता है, ये डेफिनेशन यहाँ से आप पूरी लिख लेंगे, ठीक है, क्लियर। उसके बाद में आप सेकंड क्वेश्चन पर आइए। संवेग एवं बल के एसआई मात्रक, संवेग का एसआई मात्रक यहाँ से निकलेगा, ये देखो दिखाया है संवेग का, बहुत ध्यान से बेटा ठीक से लिखना। किलोग्राम मीटर पर सेकंड ये संवेग है, संवेग का मात्रक है, ठीक है। अब देखिए बल का, तो बल का है किलोग्राम मीटर पर सेकंड स्क्वायर, थोड़ा ही फर्क है इसलिए गड़बड़ नहीं करनी है, बहुत ध्यान से लिखना है। और मात्रक हमने कैसे ड्राइव किया था ये हम जान गए हैं। गति के तीनों नियम हमने पढ़ लिए, तीनों नियम उतार देना अच्छे से पढ़ के। ये पहला नियम, ये दूसरा और ये तीसरा, फाइन। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, गति के दूसरे नियम के दो, कोई दो अनुप्रयोग लिखिए। एग्जाम्पल्स आपको लिखने ही दिखाया है सेकंड नियम के, ये देखिए। जैसे कि हमने पढ़ा था कि कराटे वाला जो व्यक्ति होता है वो कैसे स्लैब को तोड़ देता है हाथ से, या फिर जब व्यक्ति इसमें आपका दिखाया था क्रिकेट की बॉल कैच करनी है तो भी व्यक्ति पीछे होके उसको कैच करता है, अपने हाथ को पीछे ले आता है और अब उसको फेंकनी होती है बॉल तो भी वो पीछे की तरफ ले आके हाथ को, फिर वो आगे की तरफ बॉल को फेंकता है। तो ये आपके दैनिक जीवन के उदाहरण हैं और भी आप ढूंढ के लिख सकते हैं। फिर है जड़त्व को परिभाषित करिए। जड़त्व की परिभाषा हमने पहले भी की थी, किसी वस्तु का वह गुण जिसके कारण वो उसकी अवस्था में परिवर्तन का विरोध करती है, जड़त्व कहलाता है। क्लियर? तो हमने क्वेश्चंस भी डिस्कस कर लिए, पूरे चैप्टर की हमारी समरी हो गई है बच्चों, जो कि हमने वर्कशीट 43 में की है। इसको अच्छे से करना। ओके, थैंक यू बेटा।